नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. बिहार में एक और जहां महागठबंधन की सरकार बनी है और ये सरकार सात दलों से मिलकर बनी है, तो वहीं दूसरी तरफ लगातार अपने ही सरकार के खिलाफ नेता जो हैं, विधायक जो हैं, वो सवाल करते हुए, प्रदर्शन करते हुए नजर आते हैं। जहां एक ओर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की तरफ से ये फैसला आता है, उनकी सरकार एक फैसला करती है शिक्षक नियमावली को लेकर और इसका लगातार विरोध करते हुए शिक्षक अभ्यर्थियों के साथ खड़े आते हैं माले के कई विधायक। वहीं दूसरी तरफ हम पार्टी के प्रमुख जीतन राम मांझी जो हैं लगातार कोऑर्डिनेशन कमेटी की बात करते हैं। वो इसलिए इस कमेटी की बात करते हैं ताकि जो बयानबाजी चलती रहती है सरकार के तरफ से ही, सरकार के खिलाफ उस बयानबाजी पर कंट्रोल हो और इस कोऑर्डिनेशन कमेटी में सारे घटक के जो दल हैं वो बैठे और अपनी बातों, अपनी पक्ष को रखें। तो वहीं अब इस कमेटी को मंजूरी भी मिल गई है। वहीं अब आने वाले दिनों में राजद की एक कमेटी बनने जा रही है और इस कमेटी में राजद के ही बड़े विधायक जो हैं, बड़े नेता लोग जो हैं, वो अपनी ही सरकार से सवाल करेंगे, अपनी ही सरकार को घेरते हुए नजर भी आएंगे। आरजेडी ऑफिस में शहरी गरीबों के आवास और मूलभूत बुनियाद समस्याओं पर विचार गोष्ठी का आयोजन किया गया। इसका उद्घाटन पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह ने किया। पूर्व मंत्री श्याम रजक, वृषिन पटेल, भूमि विधानसभा अध्यक्ष उदय नारायण चौधरी की उपस्थिति खास रही। आयोजन की अध्यक्षता सिस्टर डोरोथी फर्नांडिस ने की। इसमें बड़ी संख्या में झुग्गी झोपड़ी के लोग पहुंचे। लोगों ने अपनी मांगों को रखा। आयोजन में पहुंचे लोगों का गुस्सा इस बात को लेकर रहा कि सरकार क्यों उनकी झोपड़ियों को उजाड़ रही है, जबकि लालू प्रसाद ने पटना के कई इलाकों में गरीबों के लिए आवास बनाया था। केंद्र की नरेंद्र मोदी पर सरकार पर भी गुस्सा करते हुए केंद्र सरकार वादा नहीं निभा रही है, गरीबों को आवास नहीं दे रही है। उदय नारायण चौधरी ने बताया कि आरजेडी ने एक सदस्यीय कमेटी बनाई है। इसमें वृषिक पटेल, उदय नारायण चौधरी, श्याम रजक, डोरथी फर्नांडिस आदि रहेंगी। ये कमेटी इसी सप्ताह बिहार के नगर विकास मंत्री से मिलेगी और उनसे आग्रह करेगी कि गरीबों की झोपड़ियों को उजाड़ना बंद किया जाए और उनकी मांगों को पूरी की जाए, उनकी मांग जो है उसे माना जाए। तो आपको बता दें चलें कि आरजेडी की तरफ से ये कमेटी बनाई जा रही है और इस कमेटी में ये मांग रखी जाएगी कि जितने भी झुग्गी झोपड़ी जो है, जिसे उजाड़ा जा रहा है, जिसे गरीब लोगों को घर से निकाला जा रहा है, वो ये सारी चीजें बंद हो। और साथ ही साथ आपको बताते चले कि जब इस बात की शुरुआत हुई, जब इसकी उद्घाटन की गई, तो यहाँ पर झुग्गी झोपड़ी के जो लोग हैं वो भी मौजूद थे और वो लगातार बिहार सरकार पर भी सवाल करते हुए नजर आए, बिहार सरकार को भी घेरते हुए नजर आए उनसे ये पूछते हुए नजर आए कि आखिरकार आप उनकी झुग्गी झोपड़ियों को क्यों हटा रहे हैं। जहां एक तरफ लालू प्रसाद यादव गरीबों के लिए आवास बनाती थी, वहीं लगातार आरजेडी जो है वो झुग्गी झोपड़ियों को हटा रही है। वहीं दूसरी तरफ केंद्र सरकार पर भी निशाना साधते हुए उनसे भी सवाल किया है कि केंद्र सरकार जो आवास बनाने का वादा किया है वो आवास बनाने का वादा पूरा नहीं हो रहा है। आने वाले दिनों में आरजेडी की तरफ से एक कमेटी बनाई जाएगी और ये कमेटी में जितने भी झुग्गी झोपड़ी वाले लोगों के जो सवाल हैं, उनकी जो मुश्किलें हैं, वो सारे हल किए जाएंगे। फिलहाल इस खबर में इतना ही। अनेक अपडेट्स के लिए देखते रहें News4Nation।